नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है कि UPSSSC से जुड़े सभी अपडेट हम आपको अपडेटेड कराते हैं और जितने भी अपडेट होते हैं उनको हम पूरी अच्छे तरीके से एनालिसिस कराते हैं। और आज का जो अपडेट है वो बहुत प्यारा अपडेट है। वो अपडेट है UPSSSC आयोग का कि आखिर क्यों नहीं मिल रही एजेंसी और एग्ज़ाम कब शुरू होंगे। यानी कि ये सबसे बड़ी चिंता है कि पहली बात तो ये कि बच्चों को समझाना बताना बड़ा भारी पड़ रहा है आज के टाइम में कि आखिर क्यों नहीं मिल रही एजेंसी, एजेंसी ना मिलने का कारण क्या है और कब होंगे एग्ज़ाम शुरू। एक ये भी बहुत बड़ी वजह है। तो मैं आज आपको इस बात पर बिल्कुल क्लियर बोलने वाला हूँ कि भाई एग्ज़ाम कब से शुरू होंगे, ठीक है, ये भी बात याद रखना। और एजेंसी ना मिलने का कारण जो है वो क्या है और कब से एजेंसी जो है आपको मिल सकती है और क्या एक वजह हो रही है कि एग्ज़ाम क्यों डिले हो रहे हैं और आयोग क्या चाह रहा है कि कब तक आपके एग्ज़ाम होंगे। तो इन सभी बातों पर आज हम बात करने वाले हैं। जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, बेल आइकन ऑन कर लेंगे, ठीक है। और आप जब भी कोई वीडियो आता है तो उसको पूरी तरीके से एनालिसिस कर लीजिए। और एक और बात, मैंने काफ़ी ऐसा सुना है चैनलों पर कि मैं मतलब अक्सर देखता हूँ, सुनता हूँ कि कमेंट्स में और भी चैनल वालों को सुनता हूँ कि आप लोग आ, कहते हो कि आपने वहाँ से खबर उठा ली या किसी ने तुम्हारी खबर उठा ली। मुझसे ही बच्चे बोलते हैं कि तुमने तुम्हारे वीडियो देख के किसी और ने वीडियो बना दी। तो ऐसे जब बातें चलती हैं ना तो आपको इस बात को समझिए, जितने भी एग्ज़ाम पे वो न्यूज़पेपर आते हैं, जैसा अमर उजाला हो गया, दैनिक जागरण हो गया, ठीक है, दैनिक भास्कर हो गया, सब में एक जैसी खबर छपती है। तो फिर तो आप लोग क्यों क्लेम नहीं करते कि अमर उजाला वाले ने दैनिक जागरण की खबर उठा ली, ये तो दैनिक जागरण अखबार में है खबर, अमर उजाला ने क्यों छाप दी, ठीक है, अमर उजाला ने छाप दी तो दैनिक जागरण ने क्यों छाप दी, दैनिक भास्कर ने क्यों छाप दी, समझ गए नहीं, इंडिया टुडे में क्यों आ गई ये बात, समझ गए, आ रही बात समझे नहीं। तो ये जो है ना, तो फिर तो सारे न्यूज़पेपर में अलग अलग खबर आनी चाहिए कि एक ने जो खबर छाप दी दूसरा छापे ही नहीं कि भाई इनने तो छाप दी। तो इसलिए न्यूज़ एक ऐसी चीज़ होती है जो सबको मिलती है, ठीक है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि किसको पहले मिलती है और किसको बाद में मिलती है, ठीक है। तो ये जो है ना, पढ़े लिखे बच्चों की तरह बनो। पढ़े लिख कर भी ऐसे मत सोचो कि आपके अंदर मानसिकता पढ़ लिख कर भी वही है गवारों वाली, समझ गए। तो ये चीज़ें थोड़ा समझे करो, क्योंकि जब यूट्यूब पर अगर पचास लोग भी काम कर रहे होंगे तो अगर आयोग से कोई खबर आएगी तो आयोग से कोई खबर आएगी तो ऐसा तो है नहीं किसी एक के कान, चैनल वाले के कान में बता देंगे कि बस बताना मत आगे बाहर किसी से, समझ गए नहीं। तो वो तो खबर सबको पता चल जाती है बाद में, और फिर तुम उन्हीं माध्यम से बच्चों को पता चल जाती है। और जितने ज़्यादा खबर देंगे, मान लो मेरी वीडियो है, आप सौ लोग बनाओ देखकर, हम पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि सौ लोगों से भी अगर वीडियो बन रही है तो कम से कम ये तो है कि सौ के अगर जितने व्यूअर होंगे सबको खबर पता चलेगी। हमारा मतलब है सब लोगों को जानकारी पहुंचाना, समझ गए। तो आप आप इसी चीज़ में लगे रहना पूरा साल कि वो उसकी खबर बताता, वो उसकी खबर बताता। भाई सारे टीचर जो होते हैं यूट्यूब वाले या सारे वैसे भी टीचर होते हैं, सब एक ही होते हैं, बस बच्चे आपस में लड़ते रहते हैं कि ये ऐसे खबर छाप रहा है, ये उसकी बता रहा है, उसकी बता रहा है, तुम आपस में करते रहा करो खूब मज़े से। चलिए मैं बात करता हूँ, देखिए क्या है यहाँ समझिए, ये तुमने देखा होगा 2022 के पैट से लंबित 10 भर्तियाँ हैं, जो कि पहली भर्ती परीक्षा ग्राम पंचायत मुख्य परीक्षा है, इसकी चौदह सौ अड़सठ पर पोस्ट पर, एक्सरे टेक्नीशियन मुख्य परीक्षा तीन सौ बयासी पर, दंत स्वास्थ्य विज्ञानी मतलब विज्ञानी मुख्य परीक्षा दो सौ अठासी, वहीं पर प्रवर्तन कांस्टेबल मुख्य परीक्षा चार सौ सत्तर, वहीं पर परीक्षा लेखा परीक्षक सहायक लेखा मुख्य परीक्षा पाँच सौ तीस, वहीं पर नेत्र परीक्षक अधिकारी मुख्य परीक्षा एक सौ सत्तावन और सबसे बड़ी भर्ती कनिष्ठ सहायक लिपिक सहायक थर्ड पचपन सौ बारह, वहीं पर आशु लिपिक तीन सौ तैंतीस, वन रक्षक आपके सात सौ नौ और आपके नक्शा बीस और मानचित्रक के दो सौ अठारह, यानी कि दस हज़ार एक सौ उनतालीस पोस्ट पर जो है अभी आपकी जो है एग्ज़ाम कराने हैं। दस हज़ार एक सौ उनतालीस पोस्ट पर आपके एग्ज़ाम कराने हैं अभी गवर्नमेंट को। अब एक वजह आपकी मैं बताता हूँ क्या वजह है, इसकी क्या वजह हो जाती है जिससे कि आपकी एजेंसी नहीं मिल पा रही। अब ये देखिए सब जो है इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा केवल एक यही फॉर्म ऐसा है जिसमें लगभग दो लाख तैंतालीस हज़ार शॉर्टलिस्ट हुए हैं और सब में जो है ना बहुत बहुत कम संख्या है। यहाँ छियासठ हज़ार छः सौ इक्यानवे है, एक ये है छियासठ हज़ार छः सौ इक्यानवे, और किसी में ज़्यादा शॉर्टलिस्ट नहीं है। तो अब आप ये बताइए कि जब आपको लग रहा है कि एजेंसी क्यों नहीं मिल रही, मैं आपको बताऊंगा इसके कारण क्या क्या होते हैं, ठीक है, इसके कारण क्या होते हैं उसको बताएंगे, टेंशन ना लो, ठीक है भाई। हाँ एक सेकेंड, देखिए पहला कारण क्या है, पहला कारण क्या है कि कोई भी कोई भी बड़ी एजेंसी बड़ी एजेंसी एजेंसी एग्ज़ाम नहीं कराएगी, एग्ज़ाम नहीं करा रही बड़ी एजेंसी एग्ज़ाम क्यों नहीं करा रही, इसका रीज़न यह है नहीं आ रही। क्यों नहीं आ रही? क्योंकि समझिए बड़ी एजेंसी जैसे कि T C S T C S या फिर N T A N T A ये क्यों नहीं आ रही सामने, ये बड़ी एजेंसी क्यों सामने नहीं आ रही? ये इसलिए नहीं आ रही बड़ी एजेंसी सामने कि अगर एक तो छोटे छोटे एग्ज़ाम कराएंगे, सीधी सी बात है, अगर मुकेश अंबानी, ऐसा समझिए, अगर मुकेश अंबानी ठेले पर से समोसे खरीद कर खाने लगे, ठीक है, तो उसकी वैल्यू गिर जाएगी, तो वो कहाँ खाएगा, फाइव स्टार में खाएगा, समझ गए नहीं। वैल्यू बनाने के लिए ऐसी ही बड़ी एजेंसियां हैं, अगर ये छोटे एग्ज़ाम करा कराने लगी जो एक आध करोड़ के टेंडर में होंगे तो इनकी क्या वैल्यू रह जाएगी, इनका शेयर तो डाउन हो जाएंगे एकदम, इनकी शेयर वैल्यू जो है वो बहुत कम हो जाएगी। और यूपी में तुम्हें पता है लीक सिस्टम बहुत चल रहा है, लीक सिस्टम, सपोज करो वन परसेंट की कोई एजेंसी, इन दोनों में से कोई एजेंसी आ जाती है और किसी बड़े एग्ज़ाम को करा, मतलब आ, किसी एग्ज़ाम को करा लेती है यूपी के, और उसके बाद में वो पेपर लीक हो जाए, क्योंकि तुम्हें पता है यूपी में ज़्यादा धांधला हो रहा है आजकल, पेपर लीक हो जाए या खबर भी उड़ जाए तो उसका अरबों रुपए का नुकसान हो जाएगा, उसकी शेयर वैल्यू जो है ना एकदम डाउन हो जाएगी, केंद्र की भर्ती नहीं मिलेंगे उनको।
इस बात को समझो बिल्कुल समझदारी वाले हिसाब से, तो उनकी वैल्यू डाउन हो जाएगी। इसलिए कोई भी बड़ी एजेंसी सामने आ नहीं रही है। रही बात छोटी एजेंसी, तो छोटी जितनी एजेंसी हैं, एक दो एजेंसी पहले आई थी छोटी, तो एक दो पर जो था पहले ही उनको ब्लॉक कर दिया है, उनको क्या कर दिया है, ब्लॉक कर दिया है, उनको ब्लॉक लिस्ट कर दिया गया है कुछ एजेंसी को। जो दो चार एजेंसी बच रही हैं वो घबरा रहे हैं अपनी वैल्यू को बचाने के लिए। और फिर जो आयोग के नए निर्देश हैं उनके अनुसार अगर बात करें कि आपको तीन एजेंसी पेपर करेंगी, जिसमें एक एजेंसी पेपर बनाएगी, दूसरी आपकी कॉपी चेक करेगी, तीसरी आपकी सुरक्षा में रहेगी, वहाँ पर पेपर कोषागार से लेकर और एग्ज़ाम सेंटर तक लेकर जाएगी। तो अलग अलग नियमावली के अनुसार कोई भी एजेंसी जो है हाथ नहीं डालना चाह रही और ज़्यादा बड़े एग्ज़ाम नहीं है। इसलिए जो भी कोई एजेंसी आएगी, अभी तो फ़िलहाल में कोई नज़रों में आई नहीं है, जो भी कोई एजेंसी आएगी वो एजेंसी छोटी एजेंसी होगी, वो एग्ज़ाम कराएगी, ठीक है। और कराएगी भी कितने, मैं आपको बता रहा हूँ, एक माह में एक माह में चार से पाँच एग्ज़ाम होंगे। आप सोच रहे हो हफ्ते तो चार होते हैं, भाई कई बार एक एक हफ्ते में दो दो एग्ज़ाम भी पड़ जाते हैं, समझ गए नहीं। तो चार से पाँच एग्ज़ाम होंगे, तो 2022 पैट से आपके एग्ज़ाम जो हैं वो कितने बचे हुए हैं, वो हैं दस एग्ज़ाम। तो कहने का मतलब ये है कि दस एग्ज़ाम दो माह में, दो माह में, ठीक है। तो दो माह का मतलब ये हो चुके हैं। अब दो माह का मतलब ये है कि अगर अक्टूबर से भी, सितंबर लास्ट या अक्टूबर से, सितंबर लास्ट या अक्टूबर से भी एग्ज़ाम शुरू कराए, तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, नवंबर और दिसंबर आपके दो महीने में जो है आपके एग्ज़ाम करा के इधर रख देंगे। अक्टूबर नवंबर में एग्ज़ाम करा देंगे, कुछ एग्ज़ाम जो एक दो बचेगा वो दिसंबर में करा देंगे, समझ गए। तो ये तो ज़्यादा तो है नहीं, अगर एजेंसी मिल जाएगी तो दो महीने में सारे एग्ज़ाम हो जाएंगे, बैक टू बैक हो जाएंगे। उस समय पर आप परेशान हो जाओगे तैयारी कैसे करें। अब एग्ज़ाम कब से शुरू होंगे, मान के चलिए अभी एजेंसी हुई नहीं है क्लियर, मगर एजेंसी क्लियर होने के उम्मीद है कि बीस दिन के अंदर अंदर जो है आपकी एजेंसी क्लियर हो जाएगी, ठीक है। जो भी आपको एग्ज़ाम कराएगी, क्योंकि उसी के अनुसार जो है विज्ञापन निकल भी रहे हैं और आगे विज्ञापन निकलेंगे। तो बीस दिन में आपकी एजेंसी क्लियर हो जाएगी। उसके बाद जो है तुरंत उससे पैसे की बात हो जाएगी, कितना पैसा, कितना टेंडर, क्या कितना क्या है, पूरी बात हो जाएगी। उसके बाद जो है आपकी एग्ज़ाम का शेड्यूल बनना शुरू हो जाएगा। और बहरहाल वही है कि सितंबर के लास्ट और अक्टूबर के शुरू में आपके एग्ज़ाम शुरू कर देंगे। और पहला एग्ज़ाम जो होगा वो आपका बीपीओ का एग्ज़ाम होगा, फिर ऑडिटर का एग्ज़ाम होगा, फिर बाद में देखा जाएगा इसके बाद कौन सा एग्ज़ाम होगा, ठीक है। तो बड़ी एजेंसी क्यों नहीं हाथ डालनी? अगर बड़ी एजेंसी करती, अगर यहाँ पर ही पैंतीस चालीस लाख फॉर्म पड़े हुए होते, बीस पच्चीस लाख फॉर्म पड़े होते, दस बारह लाख फॉर्म पड़े होते, तो कोई बड़ी एजेंसी एकदम टेंडर ले लेती, समझ गए नहीं? तो क्योंकि उसकी वैल्यू नहीं करती। तो यहाँ पर छोटी एजेंसी जो है ढूंढ रहे हैं, जो कि अब एग्ज़ाम बताओ पचास हज़ार का कराना, पाँच हज़ार का कराना, दस हज़ार का कराना, पंद्रह हज़ार का कराना, तीस हज़ार का कराना, बस एक ही तो एग्ज़ाम है जो छियासठ हज़ार का कराना है, या फिर दो लाख तैंतालीस हज़ार कराना, बी पी ओ का छियासठ हज़ार कराना है और जूनियर असिस्टेंट का दो लाख तैंतालीस हज़ार का। इसके सिवा बताओ कौन से हैं?
ऑडिटर में पाँच हज़ार, छः हज़ार, किसी में आठ हज़ार, किसी में बारह हज़ार, किसी में बीस हज़ार, किसी में पच्चीस हज़ार, ऐसे एग्ज़ाम है। तो इन एग्ज़ाम के लिए तो छोटी मोटी एजेंसी कराएगी, बड़ी एजेंसी करा के अपनी वैल्यू गिराएगी। इस वजह से एजेंसी नहीं मिल पा रही, ठीक है। तो समझो इस बात को, ठीक है। एनटीए जो ज़्यादातर हाई कोर्ट का कराती है, अगर राज्य में भी आती है तो हाई कोर्ट का कराती है, और इसमें काफ़ी संख्या में फॉर्म पड़ते भी हैं, क्योंकि यहाँ पर पैट का सिस्टम नहीं होता हाई कोर्ट में। यूपी पीसीएस पी यूपी पीसीएल का कौन कराती है ज़्यादातर? टीसीएस करा लेती है, क्योंकि उसमें भी पैट का खेल नहीं होता। पैट के आने से जो है ना बच्चों की संख्या कम हुई, तो बड़ी संख्या, बड़ी एजेंसियों ने हाथ डालना बंद कर दिया यूपी ट्रिपल एस सी में, समझ गए। यही कारण है जिसकी वजह से एग्ज़ाम नहीं हो रहे। एग्ज़ाम कब शुरू होंगे बता दिए हैं, ठीक है। और रही बात ये कि आज भी बच्चे गए थे आयोग में और जा जा ही रहे हैं। जब बात कर रहे हैं सचिव साहब, सचिव साहब ने कहा कि सितंबर के लास्ट में और अगस्त के शुरू में ही हम आपके एग्ज़ाम शुरू करा देंगे, यही बात है और कुछ नहीं। और फरवरी लास्ट तक आपके जितने भी एग्ज़ाम हैं सारे कंप्लीट करा देंगे, वो चाहे आपके 2013 पैट के, 2023 पैट के हों या फिर 2022 पैट के हों, ठीक है, उन सबको हम करा देंगे। तो वो एग्ज़ाम कराना भारी नहीं है, वो तो एकदम एक महीने में भी करा देंगे, दो महीने में करा देंगे, तीन महीने में भी करा देंगे, ठीक है। अगर अक्टूबर से भी शुरू करें तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तीन महीने में फिनिश। हर हफ्ते एग्ज़ाम कराएंगे वो तो, एक हफ्ते में दो दो एग्ज़ाम कराएंगे वो तो, समझ गए नहीं, एक दिन में दो दो एग्ज़ाम कराएंगे। कहने का मतलब उसी दिन जूनियर असिस्टेंट का रखेंगे, समझ गए नहीं, और उसी दिन किसी और चीज़ का रख देंगे। मान लो इन्फॉर्मेंस कांस्टेबल का रख दिया तो आधे बच्चे कन्फ्यूज होंगे, इन्फॉर्मेंस कांस्टेबल का दे मैं या फिर किसका दे मैं, इस तरीके से। तो उनके सामने ज़्यादा बड़ी चुनौती नहीं है, चुनौती तुम्हारे सामने कि तुम्हारी तैयारी है या नहीं है। एग्जाम शुरू हो जाएंगे, बिल्कुल अंतिम पड़ाव चल रहा है, ठीक है। और जो भी जो जानकारी मिलेगी हम आपको ज़रूर बताएंगे। चलिए मिलते हैं अपनी इस जानकारी के साथ अगली जानकारी पर। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।